BIHAR में विपक्ष से लेकर सत्ताधारी दल के नेता लगातार बयान दे रहे हैं कि BIHAR में पूर्ण शराबबंदी कानून पूरी तरह से फेल हो चुकी है। जदयू के नेता उपेंद्र कुशवाहा समेत सरकार के सहयोगी हम के संरक्षक जीतन राम मांझी भी इस बात को लेकर पहले कह चुके हैं कि BIHAR में शराबबंदी पूरी तरह से फेल हो चुकी है। खुद मुख्यमंत्री NITISHKUMar ने भी खुले मंच से कहा कि राजधानी PATNA में सबसे अधिक शराब की बिक्री होती है। सीएम नीतीश के इस बयान पर राष्ट्रीय लोक जनशक्ति पार्टी ने हमला बोला है। पार्टी के राष्ट्रीय अध्यक्ष और केंद्रीय मंत्री पशुपति कुमार पारस ने कहा है कि मुख्य सचिव और डीजीपी के अलावा खुद मुख्यमंत्री NITISHKUMar PATNA में रहते हैं, तो शराब माफिया पर कार्रवाई क्यों नहीं करते हैं। उन्होंने शराबबंदी को गरीबों के लिए अहितकर बताते हुए कहा कि शराबबंदी अगर नहीं संभल रही है तो NITISHKUMar को इसे वापस ले लेना चाहिए। पशुपति कुमार पारस ने कहा है कि BIHAR में कौन लोग शराब बेच रहे हैं, इसका सबूत सरकार के पास अगर है तो दिखाएं। मुख्यमंत्री ने खुद खुले मंच से कहा है कि PATNA में सबसे अधिक शराब का कारोबार होता है और अच्छे अच्छे लोग इसका इस्तेमाल करते हैं। पारस ने कहा कि PATNA में पूरा सरकारी अमला बैठा हुआ है। मुख्य सचिव और डीजीपी के अलावा खुद मुख्यमंत्री NITISHKUMar PATNA में रहते हैं, तो शराब माफियाओं पर कार्रवाई क्यों नहीं करते हैं। मुख्यमंत्री के हिसाब से जो अच्छे लोग घर पर शराब मंगवाकर पीते हैं या बेचते हैं तो उन लोगों के खिलाफ कार्रवाई क्यों नहीं की जा रही है। पारस ने कहा कि BIHAR की पुलिस और प्रशासनिक अधिकारियों को हर चीज की जानकारी है, बावजूद ऐसे लोगों पर कार्रवाई नहीं हो रही है। उन्होंने कहा कि शराबबंदी के नाम पर सिर्फ गरीबों को सताया जा रहा है। मजदूर वर्ग के लोगों को पुलिस खाना पूर्ति करने के लिए पकड़कर जेल में डाल रही है। गरीबों के पास इतना पैसा नहीं है कि वो जेल से बेल कराएं। गरीबों के लिए शराबबंदी कानून बहुत ही अहितकर है। सरकार ने शराबबंदी कानून तो लागू कर दिया, लेकिन उससे शराबबंदी संभल नहीं रही। उन्होंने कहा कि BIHAR में फेल हो चुकी शराबबंदी अगर NITISHKUMar से नहीं संभल रही है तो शराब को फ्री कर दे।
जुड़ो दीक्षांत से, करो फ्री खुद को स्ट्रेस से। गूगल प्ले स्टोर से दीक्षांत ऐप डाउनलोड कर अपने स्टडी को बनाओ आसान और मजेदार। दीक्षांत देता है topic wise video with animated visuals and concept wise study materials.
हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब और फेसबुक पेज को लाइक करना ना भूलें। धन्यवाद।